नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों हम आज के पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर की घड़ी में स्पीड की गणना किसमें की जाती है? तो बताओगे बिट में की जाती है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है मदरबोर्ड को में क्या रहता है? मदरबोर्ड में क्या रहता है? जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है, तो वो क्या होता है? तो बताओगे सिस्टम बस होता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है किसका उपयोग करते हुए पहला कंप्यूटर प्रोग्राम किए गए थे? तो किसका उपयोग किया गया था? बताओगे ऑप्शन नंबर ए मशीनी भाषा का उपयोग किया गया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किसमें बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था? किसने जो है बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे जॉन किल्विन, जॉन जी कैमी ने किया था। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास कब हुआ था? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौंसठ में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी प्रोग्राम का चित्र के रूप में प्रदर्शन क्या कहलाता है? तो उसे क्या कहते हैं? बताओगे फ्लो चार्ट कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? इसमें बताना है कि वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा कौन सी है, तो इसमें राइट आंसर बताओगे फोरट्रान, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कंप्यूटर भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे व्यवसायिक कार्य के लिए, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कि इस कंप्यूटर का भाषा का प्रयोग वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है, तो वाणिज्यिक कार्यों में किसका प्रयोग करते हैं? बताओगे कोबोल का प्रयोग, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है अंग्रेजी भाषा का सामान्य उच्च स्तरीय कंप्यूटर है, आ, कंप्यूटर भाषा है, तो वो किस स्तरीय का है? बताओगे कोबोल भाषा का, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कंप्यूटर भाषा जावा का आविष्कार किसने किया था? तो जावा का आविष्कार किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? Option number C Sun Microsystems ने। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सारे कंप्यूटर में लागू होती है, तो सारे कंप्यूटर में कौन सी भाषा लागू होती है? तो बताओगे मशीनी भाषा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इंटरनेट पर प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है, तो किस प्रकार का लैंग्वेज है? तो बताओगे जावा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से किस हेतु प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए राइट आंसर क्या बताओगे? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, वेब सर्वर्स के लिए, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को ट्रांसलेट की ज़रूरत नहीं होती है, तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी होती है? तो इसमें राइट आंसर ए बताओगे, मशीनी लैंग्वेज के लिए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है? तो ये कौन सा होता है? तो ऑप्शन नंबर बी बताओगे, हाई लेवल लैंग्वेज। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है गलती एक जो है एल्गोरिदम है, इसमें गलत परिणाम निकलते हैं उसे क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर बताओगे option number A logic error होते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, मशीनी लैंग्वेज क्या प्रयोग करता है, करती है? तो मशीनी लैंग्वेज क्या प्रयोग करती है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जा हो जाएगा अड़तीस में? तो बताओ कि न्यूरोमैरी कोड होता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कंप्यूटर डाटा स्टोर और गणना के लिए नंबर सिस्टम का प्रयोग करते हैं, तो किस नंबर सिस्टम का प्रयोग करते हैं? तो इसमें राइट आंसर बताओगे बाइनरी का। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट कौन सा है? तो कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे टीबी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, बिट किसका अलग रूप है? तो बिट किसका अलग रूप है, इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? बताओगे कि बाइनरी डिजिट का, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है एक बाइट में कितने विकल्प होते हैं? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी आठ होते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंप्यूटर मेमोरी में सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो इसमें राइट आंसर इसमें से बताना है, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा था कि हाँ, इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे बिट होती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कितना बाइट मिलकर एक किलो बाइट बनाता है? एक किलो बाइट की बात कर रहा है तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी एक हज़ार चौबीस के। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है बाइनरी नंबर में कितने अंक होते हैं? तो ऑप्शन नंबर दो बताओगे, ऑप्शन नंबर सी बता दोगे दो होते हैं पैंतालीस में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि अक्षरों और चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की विधि को क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कोडिंग सिस्टम कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कंप्यूटर में किसी भाषा शब्द की लंबाई किसमें मापते हैं? तो कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई मापने की बात कर रहा है तो बिट में नापते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि लॉजिक गेट क्या है? तो लॉजिक गेट क्या है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक प्रकार का सर्किट है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन किसका, किस रूप में स्टोर होता है? तो कंप्यूटर पर जो इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन किस रूप में स्टोर हो किया जाता है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे डिजिटल डाटा के रूप में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कौन सा एक प्रोग्राम है जिसमें कंप्यूटर का उपयोग करना आराम हो जाता है? तो वो कौन सा होता है? तो option number D utility, option number D सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों को होमवर्क के दिए लिए दे रहे हैं, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों गले गले में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाने के कारण हम आ, पढ़ाने में असमर्थ हैं, फिर भी प्रयास यही करते हैं कि आपके लिए दो चार क्वेश्चन इस प्रकार से लेकर के आते रहें। तो दोस्तों ये क्लासेज आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को नहीं सब्सक्राइब कर किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इसी के साथ में ये सेशन ही समाप्त करते हैं, अगले सेशन में पुनः मिलेंगे। नमस्कार।